आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम। श्री श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, हम सदैव श्राद्ध में तीन पिंड क्यों देते हैं? इन तीन पिंडों के देने से क्या होता है? और जब हम श्राद्ध पूर्ण कर चुके तो इन तीनों पिंडों को कहाँ विसर्जित किया जाता है? आज हम इसी विषय के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए जानते हैं विस्तार के साथ में। इनमें जो हम प्रथम पिंड देते हैं तो इस प्रथम पिंड के देने से हमारे पिताजी प्रसन्न होते हैं। अब दूसरा पिंड जो है, ये दूसरा पिंड जब हम देते हैं तो इस दूसरे पिंड के देने से पिताजी के पिता, जिन्हें हम पितामह अथवा आजाजी भी कहते हैं, ये प्रसन्न होते हैं। और तीसरा पिंड जो है, इसके देने से प्रपितामह, यानी पिता के जो पिता है, उनके पिता प्रसन्न होते हैं। इन्हें साधारण बोलचाल की भाषा में पराजय जी भी कहते हैं। इस बात को ऐसे भी हम समझ सकते हैं कि तीनों पिंडों के देने से तीनों देवता, यानी भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश संतुष्ट होते हैं। अब जब हम इन तीनों पिंडों का पूजन कर चुके हैं, इन तीनों पिंडों को जब हम अपने पूर्वजों को समर्पित कर दें, संकल्प कर दें, तो इसके बाद में इन पिंडों का विसर्जन हम कहाँ करें? तो उसके लिए शास्त्रों में बताया गया है कि जो प्रथम पिंड होता है, इस पिंड को जल में विसर्जित करना चाहिए। ऐसा करने से चंद्रमा प्रसन्न होते हैं और जब चंद्रमा प्रसन्न होते हैं तो चंद्रमा के प्रसन्न होने मात्र से ही पितृगण भी प्रसन्न हो जाते हैं। अब यह जो दूसरा पिंड होता है, बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है। जिस परिवार में ये श्राद्ध इत्यादि कार्य हो रहा है, यदि उस परिवार में किसी माता बहन के कोई संतान नहीं है तो शास्त्रों में बताया है कि वह दूसरा पिंड जो होता है, वह उन माता बहन को खिला देना चाहिए जिनके कोई संतान नहीं हो पा रही है। उस पिंड के ग्रहण करने मात्र से पितृ प्रसन्न होकर के एक सुयोग्य संतान प्राप्त होने का आशीर्वाद देते हैं। परंतु हमें यहाँ पर इतना ध्यान अवश्य ही रखना होता है कि वह जो खाने वाला पिंड है, उस पिंड के ऊपर कोई भी केमिकल युक्त वस्तु नहीं चढ़ाई गई हो। जो पिंड पितरों को अर्पित करने के पश्चात खाने के लिए बनाया गया हो, वह पिंड पूर्ण रूप से शुद्ध और शाकाहारी वस्तुओं से ही उसे निर्मित किया जाना चाहिए, क्योंकि केमिकल युक्त पदार्थों को चढ़ाने से फिर वह पिंड खाने योग्य नहीं रहता है। तो इस प्रकार से दूसरा पिंड जब हम किसी माता बहन को खिलाते हैं तो उससे पितृ प्रसन्न होकर के सुंदर गुणयुक्त संतान प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। तीसरा पिंड पूजन के पश्चात अग्नि में विसर्जित कर देना चाहिए। जब हम उस पिंड को अग्नि में विसर्जित करते हैं तो पितृगण प्रसन्न होकर के श्राद्ध करता और उसके परिवार की समस्त कामनाओं को पूर्ण करते हैं। बंधुओं, यह सब विषय वस्तु जैसी हमको शास्त्रों में प्राप्त हुई, वैसी ही आपकी सेवा में प्रस्तुत की है। इसे हमने अपने मन से बिल्कुल भी नहीं कहा है। यह जानकारी आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर नए विषय के साथ में आपकी सेवा में प्रस्तुत होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।